हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make आपसे का स्वागत करती हूँ और आज आपसे शेयर करूँ मैं चीज़ पोटैटो वेजिटेबल ब्रेड की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी फटाफट बन के तैयार हो जाती है। बच्चों बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पर चीज़ पोटैटो वेजिटेबल ब्रेड बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है तीन मीडियम मीडियम साइज़ के स्पून जो होते हैं वो भर के मैंने मैदा लिया है। बाउल के हिसाब से आप टू बाउल मैदा ले सकते हैं। मैदा लेने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे ड्राई ईस्ट। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ one teaspoon teaspoon dry yeast. Yeast के बाद इसमें हम ऐड करेंगे शुगर पाउडर। तो यहाँ पर मैं थ्री टीस्पून शुगर पाउडर लूँगी। शुगर पाउडर के साथ ही इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे नमक। तो यहाँ पर मैं वन फोर टीस्पून नमक लिया है। और इसमें ऐड करेंगे बटर। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ वन टीस्पून बटर। ये होममेड बटर है, तो आप अमूल बटर भी ले सकते हैं। इसी साथ इसका डो तैयार करेंगे हम। तो डो तैयार करने के लिए हमें लेना है कुनकुना दूध। आप पानी से भी डो तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुनकुना दूध लिया है। दूध से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है ब्रेड का। तो यहाँ पर मैंने थ्री स्पून मैदा लिया था, तो उसी हिसाब से मैंने फोर स्पून यहाँ पर मिल्क लिया है। ज़रूरत के हिसाब से हम और मिल्क ले सकते हैं। पहले कम कम ही डालना है, फिर उसका ज़रूरत पड़े तो और डालेंगे। तो इसका जो डो होगा ना वो थोड़ा चिपचिपा तैयार होगा, एकदम टाइट डो तैयार नहीं करना है, थोड़ा सा चिपचिपा हाथों में चिपके ऐसा डो तैयार करना है। तो आप देखते जाइए किस तरह से मैं इसका डो तैयार कर रही हूँ। जो भी प्रोसेस रहती है ना ब्रेड की, वो डो के ऊपर डिपेंड करती है। अगर डो सॉफ्ट और बिल्कुल परफेक्ट बनता है ना तो ब्रेड बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बनती है। तो यहाँ देखिए इतना मैंने इसको रखा है पतला, मतलब ये बहुत ज़्यादा ना तो टाइट है ना ज़्यादा बहुत ज़्यादा पतला है। देखिए हाथों में चिपक रहा है। बस इस तरह से आपको इसका डो तैयार करना है और इसको इस तरह से मसल मसल के एकदम सॉफ्ट करना है। ये जब अच्छे से डो तैयार हो जाता है ना तो ये हाथों में से छूटने लग जाता है, मतलब हाथों में चिपकता नहीं है। तो यहाँ पर इसको मैं है ना प्लेटफॉर्म के ऊपर करूँगी, जितना हो रहा है ना बाउल में कर लेती हूँ। उसके बाद इसको मैं प्लेटफॉर्म के ऊपर अच्छे से स्ट्रेच करूँगी, फिर फोल्ड करूँगी, स्ट्रेच करूँगी, फिर फोल्ड करूँगी। इसी प्रोसेस से हमको ब्रेड का डो तैयार करना है। इस प्रोसेस को करने के लिए आपको कम से कम पाँच से दस मिनट का समय लगता है और इसी तरह से आपको करना है, ये स्ट्रेच करना है, फोल्ड करना है। जो हाथों में चिपक रहा है ना वो अपने आप ही छूटने लग जाता है। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस इसी तरह से आप इसको प्रोसेस को करते जाइए। तो चलिए इसको मैं कर लेती हूँ फटाफट।
और यहाँ पर ये डो तैयार हो चुका है तो इसको हम रख देते हैं बाउल में। तो बाउल को मैं सबसे पहले कर लेती हूँ ऑयल से या बटर से या घी से ग्रीस कर लीजिएगा आप। यहाँ पर मैंने ऑयल से इसे ग्रीस करा है, उसके बाद इस डो को मैं इसके अंदर रख दूँगी। कम से कम दो से ढाई घंटे के लिए इसको मैं रेस्ट पे छोड़ दूँगी तो ये काफ़ी अच्छे से इसमें खमण आ जाएगा और ये डबल हो जाता है फूल कर। तो बस इसको मैं रख देती हूँ। अभी गर्मी का सीज़न है तो दो से ढाई घंटा काफ़ी होगा। अगर ठंड का सीज़न हो तो कम से कम पाँच छः घंटे के लिए आपको इसको रखना पड़ेगा, जब तक इसमें अच्छे से खमण नहीं आ जाए, ये डबल ना हो जाए। तो इसको मैं रख देती हूँ और गर्म स्थान पर रख दीजिएगा इसको तो अच्छे से इसमें खमण आ जाएगा। और अब हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वेजिटेबल में शिमला मिर्च। इसको मैं चॉप कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको बारीक चॉप कर रही हूँ। आप चाहो तो इस तरह से लंबाई में भी चॉप कर सकते हो। यहाँ पर शिमला मिर्च को चॉप करने के बाद इसमें मैं और डालूँगी वेजिटेबल में कैबेज। तो यहाँ पर मैं पत्ता गोभी ले रही हूँ। तो पत्ता गोभी का सिर्फ एक पत्ता लिया है मैंने, वो काफ़ी होगा, ज़्यादा स्टफिंग नहीं करना है। तो इस तरह से इसको भी हम बारीक चॉप कर लेते हैं। आपके पास जो भी वेजिटेबल है ना वो ले सकते हैं। बच्चों को वेजिटेबल ऐसे नहीं खिला सकते हम ये वाले वेजिटेबल, क्योंकि उनको पसंद ही नहीं आता है। लेकिन इस तरह से अगर हम कुछ नया बना के उनको देंगे ना तो उनको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर मैं एक टमाटर ले रही हूँ, उसको भी इस तरह से चॉप कर रही हूँ मैं। तो आप चाहो तो बारीक चॉप कर सकते हैं। अगर पत्ता गोभी बच्चों को खिलाएंगे तो वो ऐसे नहीं खाएंगे, लेकिन अगर उसको हम इस तरह से नया कुछ बना के खिलाएंगे तो वो फटाफट खा लेंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा कि हमने इसमें स्टफिंग किस चीज़ की की है। तो यहाँ पर देखिए मैंने कैप्सिकम को चॉप कर लिया है और कैबेज चॉप कर लिया है, साथ ही टमाटर को चॉप कर लिया है। एक ऑनियन ले रही हूँ मैं, तो ऑनियन को भी इसी तरह से मैं चॉप कर लेती हूँ। इन सभी को चॉप करके मैंने रख लिया है और गैस के ऊपर रख दिया है कढ़ाई। तो इनको हम हल्का सा भुनेंगे, ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा ना तब तक भुनेंगे इनको। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले ऑनियन डाला है ऑयल में। ऑयल भी ज़्यादा नहीं लिया है, सिर्फ हाफ टी स्पून ऑयल लिया है। उसी के साथ इसमें मैंने कैप्सिकम डाल दिया है, चॉप किया हुआ पत्ता गोभी डाल देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और टमाटर भी डाल देंगे इसमें जो हमने टमाटर चॉप किया है। आप चाहो तो टमाटर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। यहाँ पर मैंने सिर्फ एक ही टमाटर लिया है। इन सभी को अच्छे से मिक्स करके इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक के साथ ही इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो आप चाहो तो लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हो। सभी को डाल के अच्छे से मिक्स करके सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। यहाँ पर स्टफिंग तैयार हो गया है। तो डो को देख लेते हैं। डो देखिए कितना अच्छे से इसमें खमण आया है। तो इसको हम निकाल लेते हैं बाउल में से बाहर। और इसको हम आप चाहो तो हाथ से बढ़ा लीजिए धीरे धीरे करके, या फिर आप इसको हल्के हाथों से बेलन से बेल लीजिए। बाकी बहुत ही सॉफ्ट रहता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मैदा डाला है और इसको हाथ से ही मैं फैला लूँगी।
तो जितने बड़े साइज़ का आपको ब्रेड रोल बनाना है उतने बड़े साइज़ का आप इसको कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको फैला लिया है। इसके ऊपर मैं डाली टमाटर सॉस। इसी के साथ टमाटर सॉस को फैलाने के साथ ही इसमें मैं डाल दूँगी चिली सॉस। तो मैंने सॉसेस का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने रेड चिली फ्लेक्स है ना वो कम ही डाला है। अगर आपके पास सॉसेस नहीं है तो आप चिली की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। चिली सॉस को चारों तरफ फैलाने के बाद इस पर हम डालेंगे चीज़। तो यहाँ पर मेरे पास पिज़्ज़ा चीज़ है तो उसी को डाला है मैंने। आप नॉर्मल चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें मैं डाल देती हूँ वेजिटेबल। तो सभी को मैं इस तरह से फैलाते हुए डाल रही हूँ। तो पूरा जो वेजिटेबल हमने पकाया था उसको डाल देंगे। साथ में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ बॉइल्ड पोटैटो। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू लिया है, उसको इस तरह से मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है चारों तरफ। और थोड़ा सा चीज़ और डालूँगी मैं इसके ऊपर। तो यहाँ पर ये मैंने चीज़ भी डाल दिया इसके ऊपर। सभी को डाल के और इसको अब हम फोल्ड करेंगे। और अब इसको हम धीरे धीरे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको हमको रखना है ट्रे के ऊपर। आप चाहो तो इस प्रोसेस को ट्रे के ऊपर भी कर सकते हो ताकि वो इजी रहे। यहाँ पर फोल्ड हो चुका है तो मैंने लिया है बेकिंग ट्रे। ओवन को मैंने पहले से ही 10 मिनट के लिए प्री हीट पे रख दिया है। ये बेकिंग ट्रे है, इसको मैं घी से, ऑयल से या फिर बटर से ग्रीस कर लीजिए। यहाँ पर मैंने इसको घी से ग्रीस करा है। ग्रीस करने के बाद धीरे से जो रोल बनाया है उसको हम उठा के रख देंगे ट्रे के ऊपर और इसको हम बेक होने के लिए रख देते हैं कम से कम 20 मिनट के लिए। तो चलिए इसको मैं रख देती हूँ बेक होने के लिए ओवन में। उससे पहले मैं इस पे लगा रही हूँ और अब इसको हम रख देते हैं बेक होने के लिए ओवन में 20 मिनट के लिए। 20 मिनट बाद इसको चेक करेंगे हम। तो यहाँ देख रहे हैं आप, ये बन के तैयार हो चुकी है ब्रेड। बहुत ही यमी लगी थी खाने में, बहुत ही टेस्टी बनी थी, बच्चों को सभी को बहुत पसंद आई थी। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है एक बार आप भी ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। अभी लॉकडाउन चल रहा है, बाहर से कुछ ला के नहीं खा सकते हैं तो घर में ही बनाइए, सभी को खिलाइए। आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके और आप मेरे जो भी न्यू वीडियो डालूँ, जो भी न्यू रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँ वो वॉच कर सको।